So hello students, welcome back once again. आप सभी का मैं तहे दिल से स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल mathsduniya में। आज मैं आपके लिए जो वीडियो बनाने वाला हूं उसके बारे में थोड़ा सा जानकारी आपको दूंगा। जो वीडियो है, इस वीडियो में हम एक ऐसी सीरीज़ आपके लिए चलाने जा रहे हैं, जैसा कि आपके जो एग्ज़ाम के दिन हैं बहुत नज़दीक आ चुके हैं, तो अब आपके लिए एक ऐसी सीरीज़ चलाई जा रही है जो आपके प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन पेपर हैं उनसे उन पर पूरा का पूरा फोकस करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे मैंने इसको इस तरीके से अरेंज किया हुआ है कि मैं आपको यहाँ पर 2 मार्क्स के क्वेश्चंस को जो पर ईयर पूछे गए हैं उनको लेके आऊँ, 3 मार्क्स के जो क्वेश्चन पूछे गए हैं उनको भी लेके आऊँ, और 6 मार्क्स के क्वेश्चन भी लेके आऊँ, और 1 मार्क्स के क्वेश्चन का एक वीडियो अलग से बना दूँ। तो कम से कम 5 इयर्स के क्वेश्चन पेपर को हम यहाँ पर सॉल्व करके चलेंगे। तो उसी सीरीज में जो आज हमारे पास पहला वीडियो आ रहा है 2019 का, 2019 में जो Uttarakhand Board में जो क्वेश्चन पूछे गए हैं आपसे 2 मार्क्स के, पहले 2 मार्क्स के मैं यहाँ से शुरू करने जा रहा हूँ, उन क्वेश्चन का सॉल्यूशन मैं आपको बताऊंगा। तो मेरे ओर से पूरा ये प्रयास रहेगा कि आपके लिए जो ये वीडियो है बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहे और आप अपने एग्ज़ाम में बहुत अच्छे मार्क्स से आप पास हो जाएं और बहुत अच्छे मार्क्स आप गेन करें। तो ज़्यादा लेट ना करते हुए शुरू करते हैं अपनी आज की क्लास और देखते हैं आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन। तो बच्चों ये रहा आपके सामने क्वेश्चन नंबर 1 जो 2019 में आपका क्वेश्चन नंबर 11 पूछा गया है और ये 2 मार्क्स का क्वेश्चन आपके बोर्ड में पूछा गया है। तो ये आपका क्वाड्रेटिक इक्वेशन से क्वेश्चन है और nine x square minus three x minus twenty equal to zero, आपको इसके मूल बताने हैं, इसके फैक्टर आपको बताने हैं कि क्या होंगे। तो इस क्वेश्चन को करने के लिए आप क्या कौन सा मेथड्स यूज करते थे, nine x square minus three x minus twenty, splitting the middle term का हम यहाँ पर यूज करते हैं। तो आपको क्या करना होता था, इन दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं तो ये हो जाएगा आपका 9 मल्टीप्लाई विद साइन आपको मल्टीप्लाई करना है, हमेशा याद रखिएगा। तो 9 मल्टीप्लाई माइनस ट्वेंटी करेंगे तो माइनस वन हंड्रेड एट्टी आ जाएगा। ठीक है, अब आपको इस 180 के ऐसे दो फैक्टर करने हैं जिन्हें मल्टीप्लाई करूं तो 180 आना चाहिए, और अगर मैं उसे सब्ट्रैक्ट करूं, देखिए माइनस का साइन यहाँ पर डिनोट करता है कि सब्ट्रैक्शन के बाद उसका ये वैल्यू जो है 3 आना चाहिए आपके पास। तो आप ऐसा फैक्टर करेंगे तो आपके सामने जो वैल्यू आएगी वो आएगी 15 मल्टीप्लाई 12। ठीक है, क्योंकि 15 और 12 को जब मल्टीप्लाई किया जाता है तो 180 आता है, और जब इसे आप माइनस करेंगे तो 3 आएगा। ठीक है, तो आप इस 3 की जगह पे क्या लिख सकते हैं बच्चों, आप यहाँ पे लिख लीजिए ब्रैकेट के अंदर 15 माइनस 12, और हमेशा याद रखिएगा शॉर्टकट के उसमें मत रहिएगा, आप पूरा इसको लिखिएगा, नहीं तो साइन का बहुत बार प्रॉब्लम होता है बच्चों यहाँ पे। तो नाइन एक्स स्क्वायर, अब आप साइन को आप ब्रैकेट को ओपन करेंगे तो माइनस फिफ्टीन होगा, इसको एक्स से भी मल्टीप्लाई कर लीजिए, माइनस से माइनस को मल्टीप्लाई करेंगे तो प्लस ट्वेल्व एक्स हो जाएगा यहाँ पे, और ये माइनस ट्वेंटी इक्वल टू आपके पास आ जाएगा बच्चों जीरो आ जाएगा। ठीक है, इस तरीके से आपने splitting the middle term, middle वाले टर्म को आपने स्प्लिट कर दिया यहाँ पे।
अब इन दोनों को यहाँ पर आप क्या करिए, दोनों को यहाँ पे आप बनाएंगे, यहाँ पर इनका पेयर बना देंगे। तो यहाँ से क्या कॉमन आएगा बच्चों, देखिए कॉमन क्या है आपके पास, यहाँ पे थ्री है और एक्स है, तो यहाँ से थ्री जब आप बाहर लेंगे तो थ्री रहेगा और अंदर आपके पास एक्स आ जाएगा, माइनस इसमें से थ्री बाहर लेंगे तो आपके पास फाइव हो जाएगा और एक्स तो आपने बाहर ले लिया, ठीक है। और इनमें से क्या कॉमन आ रहा है, प्लस का साइन लगाएंगे और यहाँ पर फोर आपके पास कॉमन आएगा, तो ये फोर थ्री जा हो जाएगा, फोर का इसमें डिवाइड कर लीजिए और यहाँ भी फोर का डिवाइड कर लीजिए तो ये फाइव आ जाएगा, ठीक है। इस तरीके से जो ब्रैकेट के अंदर की जो वैल्यू है आपके पास सेम आनी चाहिए, आपके क्वेश्चन का आंसर सही जा रहा है इससे डिफाइन हो जाता है। ये ब्रैकेट के अंदर की वैल्यू सेम आनी चाहिए। तो कितना आ जाएगा हमारे पास, इनमें से कॉमन ले लीजिए तो थ्री एक्स माइनस फाइव इन दोनों में से भी कॉमन आ गया। यहाँ से क्या बचेगा हमारे पास, यहाँ से थ्री एक्स बचा बच्चों और यहाँ पर क्या बच गया, प्लस फोर आपके सामने बच गया और ये इक्वल टू जीरो हो गया। तो ये हमने फैक्टर कर दिए हैं इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन के। अब इसके अगर आपको मूल निकालने हैं तो वन बाय वन इनको जीरो के इक्वल करिए, तो क्या हो जाएगा, थ्री एक्स माइनस फाइव को पहले आप जीरो के इक्वल करिए तो थ्री एक्स इक्वल टू आपके पास क्या आ जाएगा, फाइव आ जाएगा, and the value of x आपके पास क्या आ जाएगा, फाइव अपॉन थ्री आ जाएगा बच्चों। तो पहली वैल्यू आ गई। फिर यहाँ से निकालेंगे तो ये हो जाएगा थ्री एक्स प्लस फोर, इसको जीरो के इक्वल करिए और थ्री एक्स की वैल्यू निकालेंगे तो ये वहाँ जाके माइनस फोर हो जाएगा and the value of x क्या हो जाएगा, माइनस फोर अपॉन थ्री हो जाएगा। तो ये एक्स के दो वैल्यू हमारे सामने आ गई हैं। तो आई होप आपको ये क्वेश्चन बहुत ईजिली समझ में आ गया होगा। और टू नंबर्स में टू नंबर्स में जो क्वेश्चन आते हैं इसी तरीके के क्वेश्चन आते हैं बच्चों। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। सो स्टूडेंट्स, ये वाला जो क्वेश्चन है ये क्वेश्चन नंबर इलेवन का आपका अथवा में दिया हुआ है, ठीक है। तो किस तरीके से इस क्वेश्चन को आप सॉल्व करेंगे, आपका समांतर श्रेणी से क्वेश्चन पूछा गया है। तो ये आपके सामने समांतर श्रेणी दे रखी है और आपसे पूछता है कि 78 इस श्रेणी का कौन सा पद होगा, ठीक है। तो ऐसा क्वेश्चन आप जब भी करेंगे तो आप यहाँ पर लेके चलेंगे, आप यहाँ पर लिखना है पूरा मेथड से आप क्वेश्चन को लिखेगा। माना 78 एपी का समांतर श्रेणी का एनवा पद है, एनवा पद है। अगर एनवा पद होगा तो बच्चों एनवे पद की वैल्यू क्या होती है, मतलब ए एन है, ये कितना है, ए एन। एनवे पद की वैल्यू को क्या बोला जाता है, ए एन बोला जाता है। इसका मतलब ये ए एन की वैल्यू आप 78 मान के चल रहे हैं, ठीक है। आप देखिए, आप ए एन वाला फॉर्मूला लगा लीजिए यहाँ पे, तो ए एन बराबर क्या होता है, a plus n minus one into d होता है। अब यहाँ पे देखिए जो ए की वैल्यू आएगी इस ए पी से, वो क्या हो जाएगा, प्रथम पद इसका थ्री है, और अगर आप डी की वैल्यू यहाँ से निकालेंगे तो एट में से आप थ्री को माइनस कर लीजिए तो आपके पास डी की वैल्यू फाइव आ जाती है। तो इस वैल्यू को यहाँ रखिए, ए एन की वैल्यू कितना रखिए, सेवेंटी एट रखिए, ए की वैल्यू थ्री रख लीजिए, एन की वैल्यू हमने निकालनी है कि कौन सा पद है, और डी आपके पास कितना है, फाइव है। अब इसको यहाँ से यहाँ पहले मल्टीप्लाई कर, सॉरी इसको यहाँ सब यहाँ ले ले आइए तो सेवेंटी एट में से माइनस थ्री हो जाएगा और ये n minus one into five आपके पास ऐसा का ऐसा ही रहेगा।
आपने इसको माइनस किया तो ये हो जाएगा सेवेंटी फाइव और ये n minus one multiply by हो जाएगा फाइव। इस फाइव को यहाँ डिवाइड में ले जाइए तो ये फिफ्टीन हो जाएगा और n माइनस वन हो जाएगा बच्चों। और n की वैल्यू क्या हो जाएगी फिफ्टीन, ये वन वहाँ जाएगा प्लस का वन हो जाएगा और n की वैल्यू आ जाएगी आपके पास सिक्सटीन। मीन्स इस श्रेणी का जो सोलहवां पद होगा वो सेवेंटी एट होगा। आप कैलकुलेट करके देख लीजिएगा, अपने आंसर को भी चेक कर लीजिएगा, आपको समझ में आ जाएगा कि आपका आंसर बिल्कुल सही है। और किसी बच्चे को कोई कन्फ्यूजन होता है तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, हम उसका सॉल्यूशन आपको दोबारा ज़रूर बताएंगे। ठीक है बच्चों, तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे। तो बच्चों डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व को। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व को आप देखेंगे तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चों। आपने सबसे पहले इस क्वेश्चन को इंपॉर्टेंट में रख लीजिएगा, ठीक है। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है और बहुत ईजी क्वेश्चन है। देखिए ये आपके सामने कंडीशन दी है, आपको बताना है कि टेन ए प्लस बी की वैल्यू आपके पास रूट थ्री है बच्चों, ठीक है। और आपको एक दे रखा है टेन ए माइनस बी की वैल्यू आपको दे रखी है वन अपॉन रूट थ्री दे रखी है, ठीक है। अब हमेशा एक बात याद रखिएगा, मैं पहले भी अब मैंने जब आपको ये ट्रिग्नोमेट्री वाला पोर्शन पढ़ाया है तो मैंने वहाँ पर आपको एक चीज़ डिस्कस करके बताई है कि कभी भी ये जो आपके पास जो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो होता है इसको आपको इक्वल का साइन अगर कहीं पर मिलता है तो जहाँ पर ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो नहीं लिखा है उसको ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो में आप कन्वर्ट कर लीजिए। ये मैंने आपको कंडीशन बताई है, ठीक है। तो रूट थ्री को अगर मैं टेन के टर्म में लिखना चाहूँ तो क्या लिखूंगा मुझे बताइए। आप देखिए कि टेन ए प्लस बी को अगर मैं ये रूट थ्री को टेन के फॉर्म में लिखना चाहूँगा तो इसको तो मैं टेन सिक्सटी लिख सकता हूँ। ऐसा करने से फ़ायदा क्या होता है? फ़ायदा ये होता है कि ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो अगर इक्वल होते हैं बच्चों तो उसके जो एंगल होते हैं, ये एंगल है इनके, ये एंगल हैं, यहाँ पर ए प्लस बी है, इसका एंगल ए प्लस बी है, इसका एंगल सिक्सटी है, तो आप इजीली इनको इक्वल लिख सकते हैं। ये इसका फ़ायदा होता है बच्चों, ठीक है। उसी तरीके से यहाँ लिखेंगे तो ये हो जाएगा tan A minus B equal to, इसको लिख सकता हूँ मैं टेन थर्टी लिख सकता हूँ, क्योंकि टेन थर्टी की वैल्यू वन अपॉइंट रूट थ्री होती है। तो इसका मतलब आपने जब ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो इक्वल कर दिया है तो एंगल भी इक्वल कर सकते हैं। तो ए माइनस बी की वैल्यू कितनी आ जाएगी थर्टी। इक्वेशन नंबर टू इसको लिख लीजिए, इक्वेशन नंबर वन इसको लिख लीजिए। अब दोनों को लिखिए, दोनों को आप सॉल्व कर लेते हैं। तो A minus B equal to thirty इसको लिख लेता हूँ यहाँ पे, आपको इसको सॉल्व करना आता होगा। आपने इस वैल्यू इसको यहाँ पर कैंसिल कर दिया, ये हो जाएगा आपका टू ए इक्वल टू यहाँ पर आ जाएगा ninety and the value of A कितना आ जाएगा ninety upon two means forty five. और बी की वैल्यू अगर आपको निकालनी है तो किसी भी इक्वेशन में रख लीजिए यहाँ पे। देखिए ए की वैल्यू तो हम क्या लेके आ गए फोर्टी फाइव, ठीक है। इस ए की वैल्यू से अगर बी निकालना है तो आपको पता है कि A plus B equal to sixty degree है, ठीक है ना। तो फोर्टी फाइव प्लस बी क्या हो जाएगा आपके पास equal to sixty and the value of B कितना हो जाएगा सिक्सटी माइनस फोर्टी फाइव, ये हो जाएगा आपके पास फिफ्टीन डिग्री। तो वैल्यू ऑफ बी क्या आ गई आपके पास, फिफ्टीन डिग्री आ गई है बच्चों, ठीक है। तो इस तरीके से आप क्वेश्चन को बहुत इजीली कर सकते हैं। बस इस चीज़ को आप याद रखिएगा कि जो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो यहाँ पर है, इक्वल के बाद जो ट्रिग्नोमेट्रिक उसको आप रेशियो में उसको लेके आइए, तभी उसका आप एंगल आप इक्वल कर सकते हैं। ये इसका कॉन्सेप्ट है बच्चों, ठीक है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपके एग्जाम में कौन सा पूछा गया है। सो स्टूडेंट्स, ये है नेक्स्ट क्वेश्चन। ये क्वेश्चन बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, इसको ध्यान से समझिएगा कि क्या है। देखिए ए बी सी डी एक समलंब है, एक ट्रेपीजियम है आपके पास। ये मैंने आपके सामने फिगर भी यहाँ पे पहले से बना के रखा हुआ है, थोड़ा ध्यान से देखिएगा, इससे आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। जिसमें ए बी पैरेलल है सी डी के, जो ए बी है ये सी डी के पैरेलल है, ठीक है, आपको दिया हुआ है। तथा इसके विकर्ण, जो इसके विकर्ण हैं, डायगोनल हैं, ये परस्पर पॉइंट ओ पर क्या कर रहे हैं बच्चों, ये पॉइंट ओ पर इसे यहाँ पर ये काट रहे हैं, ठीक है, एक दूसरे को काट रहे हैं। आपको प्रूव करना है कि A O, A O upon B O equal to क्या होगा, C O upon D O होगा बच्चों, आपको ये बताना है। तो इसको करने के लिए आपने क्या करना है, सबसे पहले इसमें एक रचना करिए आप। आप इसको मिला दीजिए बच्चों, यहाँ पर एक पी लिख लीजिए, ऐसे करके एक पी ओ लिखिए, एक पी ओ खींचिए जो पैरेलल होगा ए बी के, और ए बी आपको पता है कि पैरेलल है सी डी के, ठीक है। इस तरीके से आपने एक लाइन खींच लेनी, ये आपके के द्वारा कंस्ट्रक्शन वर्क होगा। अब यहाँ से हमने क्या करना है, हम लेने जा रहे हैं एक ट्रायंगल, हम लेंगे यहाँ पे ए डी सी बच्चों, ए डी सी। और आप ए डी सी में आप बता सकते हैं कि जो पी ओ है वो सी डी के पैरेलल है। हमने ये कहा कि जो पी ओ है वो सी डी के पैरेलल है। जब ये सी डी के पैरेलल है तो हमने एक बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरम पढ़ी है, जिसको हम बोलते हैं थेल्स प्रमेय बच्चों। तो थेल्स प्रमेय के हिसाब से अगर देखा जाए तो थेल्स प्रमेय क्या कहती है, एक ट्रायंगल है, इसके पैरेलल में हमने क्या किया, एक लाइन खींची हुई है, मीन्स ये क्या कर रहा होगा, ये जो रेशियो होगा इनका ये रेशियो हमेशा क्या होगा, इक्वल होगा। मीन्स मैं यहाँ पर लिख सकता हूँ कि ए ओ का रेशियो, ए ओ का रेशियो किसके साथ, ओ सी के साथ, या इसको आप सी ओ लिख लीजिए, कोई बात नहीं है, सी ओ लिख लीजिए, ठीक है। ये किसके इक्वल होगा बच्चों, ये हो जाएगा A P upon D P. इस ट्रायंगल के अंदर A O upon O C किसके बराबर होगा, A P upon P D या डी पी आप जो कहते हैं इसको लिख सकते हैं, ठीक है। अब एक ट्रायंगल में और लेने जा रहा हूँ, ट्रायंगल ले जाने जा रहा हूँ, एक ट्रायंगल और लिया मैंने ए डी और बी, ए डी और बी, ये वाले ट्रायंगल में ले रहा हूँ। अब यहाँ पर ट्रायंगल में देखा जाए तो पी ओ हमने किसके, ए बी के पैरेलल खींचा है, हमने खींचा है जो पी ओ है वो ए बी के पैरेलल है। अगर ये ऐसा है तो हमारे पास फिर थेल्स की प्रमेय यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं।
ये थेल्स की प्रमेय यहाँ पर दोबारा लग जाएगी, ठीक है। अब आप सबने पढ़ा होगा थेल्स प्रमेय क्या है, तो ये बात देख लीजिएगा जो भी है, बट मैं उसको सीधा अप्लाई करना यहाँ पर सिखा रहा हूँ, क्योंकि नहीं तो फिर बहुत ज़्यादा लंबी हमारे पास वीडियो हो जाएगी बच्चों, ठीक है। तो यहाँ पर देखेंगे तो डी पी अपॉन क्या हो जाएगा, या फिर आप सीधा यहाँ से लिखना शुरू करिए इसको, इसको लिख लेते हैं डी पी, इसको लिखिए आप यहाँ से लिख लेते हैं, चलो A P, A P upon D P आपके पास कितना आ जाएगा बच्चों, ये जाएगा आपके पास बी ओ, यहाँ से ले लीजिए बी ओ अपॉन आपके पास क्या आ जाएगा डी ओ, इक्वेशन नंबर टू आ गया बच्चों, ठीक है। अब मेरी बात को ध्यान से सुनिए, आप इक्वेशन नंबर वन और टू को आप जब कंपेयर करेंगे देखेंगे कि A P upon D P की वैल्यू यहाँ भी आ रही है और A P upon D P की वैल्यू यहाँ भी आ रही है। तो जब ये इक्वल है तो ये वैल्यू भी क्या होंगी आपस में, ये इक्वल होंगी। तो यहाँ पर मैं इजीली लिख सकता हूँ कि ए ओ अपॉन सी ओ बराबर लिख सकता हूँ B O upon D O. अब इनको क्या करिए, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लीजिए, ए ओ को अपनी जगह पर लिखिए और बी ओ को यहाँ ले आइए, क्यों, क्योंकि मुझे यहाँ पर फॉर्मूला इस फॉर्म में निकालना है, ठीक है। और सी ओ वहाँ चला जाएगा ऊपर, तो सी ओ अपॉन क्या हो जाएगा डी ओ। और आप देख सकते हैं कि आपका जो प्रूफ करना था वो प्रूफ वाला हमारा जो पोर्शन था वो कंप्लीट हो चुका है बच्चों। तो इस तरीके से इन क्वेश्चंस को किया जाता है, ठीक है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने क्या है। सो स्टूडेंट देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए आपके सामने कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री से क्वेश्चन आया हुआ है और ये क्वेश्चन देखिए क्या है, आपको ये पॉइंट दिए हुए हैं। मैं इन पॉइंट को पहले लिख लेता हूँ, फोर माइनस थ्री और सेकंड पॉइंट आपको दिया है एट कॉमा फाइव, ठीक है। और आपको ये भी दिया है कि इनमें एक पॉइंट है जो थ्री रेशियो वन में, जो थ्री रेशियो वन में इस लाइन को डिवाइड कर रहा है। आपसे बताना है तो इस तरीके से कुछ लाइन है, एक रफ बना रहा हूँ मैं, रफ में मैंने बनाया फोर कॉमा माइनस थ्री और यहाँ बनाया एट कॉमा फाइव और ये इसको थ्री रेशियो वन में, थ्री रेशियो वन में डिवाइड कर रहा है ये पॉइंट, ये वाला, ये ए है, ये बी है, ये मान लो पी है, तो ये पी पॉइंट इस लाइन ए बी को थ्री रेशियो वन में डिवाइड कर रहा है। आपको बताना है कि इस पॉइंट पी के कोऑर्डिनेट क्या होंगे। बहुत अच्छा क्वेश्चन है और बहुत ईजी क्वेश्चन है। तो इसके जो कोऑर्डिनेट होते हैं वो किस तरीके से निकाले जाते हैं, सपोज एक्स एंड वाई है तो एक्स को आप कैसे निकालते हैं। एक्स को निकालने के बाद आपके पास तरीका है M one X two plus M two X one upon क्या आपके पास होता है M one plus M two. एक वाई को, ये एक्स को निकालते हैं इस तरीके से, और वाई को कैसे निकाला जाता है M one Y two plus M two Y one upon M one plus M two. ये फॉर्मूला आप सभी को लर्न होगा। आप देख लीजिए यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो ये आपके पास वैल्यू हो जाएगी एक्स वन की, ये वाई वन की, और ये हो जाएगी एक्स टू और इसको ले लीजिए वाई टू, इसको ले लीजिए एम वन और इसको ले लीजिए एम टू, ठीक है। इस तरीके से आप सारी वैल्यू ले, ले सकते हैं। तो x की वैल्यू आपके सामने देखिए क्या आएगी, M one X two, M one कितना है आपके पास थ्री, मल्टीप्लाई एक्स टू कितना है बच्चों एट, प्लस एम टू की वैल्यू वन और उसके बाद एक्स वन की वैल्यू आपके पास कितना है फोर और M one plus M two कितना हो जाएगा थ्री में वन ऐड कर लीजिए, ये फोर हो जाएगा। आपने यहाँ मल्टीप्लाई किया तो ये ट्वेंटी फोर हो जाएगा, ये प्लस फोर आ जाएगा और फोर से आप डिवाइड करेंगे तो ट्वेंटी एट अपॉन फोर कितना हो जाएगा बच्चों सेवन आ जाएगा। तो एक्स की वैल्यू का कोऑर्डिनेट कितना आ गया आपके पास सेवन आ गया। इसी तरीके से जब वाई की वैल्यू निकाला जाएगी तो वाई की वैल्यू निकालने में क्या करना पड़ेगा आपको, एम वन की वैल्यू थ्री है, वाई टू की वैल्यू यहाँ से ले लीजिए ये फाइव है और एम वन की वैल्यू आपके पास वन है और वाई वन की वैल्यू आपके पास क्या है, एम टू की वैल्यू वन है, वाई वन की वैल्यू है आपके पास माइनस थ्री, ठीक है। और इन दोनों को ऐड करेंगे M one plus M two, ये फिर आपके पास फोर आ जाएगा। तो ये हो जाएगा आपके पास fifteen minus three upon four, fifteen में से थ्री माइनस कर लीजिए ट्वेल्व, ट्वेल्व में फोर का डिवाइड आप करेंगे तो क्या हो जाएगा थ्री आ जाएगा बच्चों। तो जो कोऑर्डिनेट था आपके पास, कोऑर्डिनेट आप ला, लास्ट में लिख लीजिएगा एग्जाम में, वो हो जाएगा सेवन कॉमा थ्री, ठीक है। तो बहुत अच्छा क्वेश्चन था, बहुत इजी क्वेश्चन था, आई होप आपके समझ में इजीली आ गया होगा। आप देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को, ठीक है। सो स्टूडेंट्स ये प्रोबेबिलिटी से आपका क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, क्वेश्चन बहुत ईजी होते हैं। देखिए इस तरीके के 52 आपके पास ताश के पत्ते हैं, इनको अच्छे से फेंट दिया गया है। आपसे पूछता है कि लाल रंग का तस्वीर वाला पत्ता प्राप्त करने की प्रायिकता क्या होगी। थोड़ा सा क्वेश्चन को ध्यान से सुनिएगा। देखिए रेड कलर के जो टोटल नंबर के, अगर देखिए टोटल नंबर आपके पास क्या है, टोटल कार्ड्स कितने होते हैं, टोटल कार्ड्स आपके पास कितने हैं, 52 हैं, ठीक है। अब मुझे एक बात बताइए, जो फेस वाले हैं, लाल रंग वाले कितने होते हैं, लाल रंग के होते हैं 26, ठीक है। उसमें से जो फेस वाले होते हैं कौन कौन से होते हैं, आपके पास एक गुलाम होता है, एक किंग होता है और एक क्वीन होती है, ठीक है बच्चों, तीन होते हैं। और रेड कलर के कितने होते हैं, छः होते हैं बच्चों, ठीक है। तो आपके पास रेड कलर के फेस वाले जो कार्ड्स होंगे उनका नंबर कितना है बच्चों, सिक्स हैं। तो आपके पास प्रोबेबिलिटी क्या हो जाएगी, प्रोबेबिलिटी क्या हो जाएगी कि ये फेस कार्ड हमारे सामने आए वो भी रेड कलर का, तो आप क्या लिखेंगे सिक्स अपॉन फिफ्टी टू, इसको टू से आप डिवाइड कर लीजिए तो टू थ्री जा एंड ये हो जाएगा आपका ट्वेंटी सिक्स, तो थ्री अपॉन ट्वेंटी सिक्स इसका आंसर हो जाएगा बच्चों, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपके इस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं प्रायिकता से। और एक क्वेश्चन जो प्रायिकता का आपके इसी क्वेश्चन के ऑप्शन में दिया है उसे भी मैं आपको करवा देता हूँ, वही इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है बच्चों। तो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। तो बच्चों ये है आपका लास्ट क्वेश्चन। इस क्वेश्चन में आपके सामने क्या है कि एक पासे को एक बार फेंका जाता है, तो पासे में जो कुल अंक होते हैं बच्चों वो कितने होते हैं आपके पास, पासे में जो कुल अंक हैं वो कितने होते हैं, सिक्स होते हैं आपके पास। और बोला है कि सम संख्या आने की प्रायिकता क्या होगी। अब सम संख्या कौन कौन होता है, देखो सम संख्या कौन कौन है यहाँ पे, आपका सम संख्या यहाँ पर टू भी आ सकता है, फोर भी आ सकता है और सिक्स भी आ सकता है, ठीक है। तो कितने हैं टोटल नंबर, थ्री हैं आपके पास। तो इसकी प्रोबेबिलिटी क्या हो जाएगी कि आपके पास कैसा आए, एक इवन नंबर आ जाए, एक इवन नंबर आने की प्रायिकता क्या होगी बच्चों? तो कितना टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स क्या पॉसिबल क्या हो सकते हैं वो ये हैं, और टोटल नंबर आपके पास सिक्स है तो हो जाएगा वन अपॉइंट टू हो जाएगा बच्चों। तो वन अपॉइंट टू आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से हमने 2019 में जो 2 मार्क्स के क्वेश्चन आपके एग्जाम पूछे हैं उनका सॉल्यूशन कंप्लीट कर लिया है। आई होप आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट ये वीडियो होगी और आपके एग्जाम में आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी। और यहीं पर आपको एक क्वेश्चन देता हूँ, अगर यहाँ पर आपसे पूछा जाए कि ऑड नंबर, ऑड नंबर आने की प्रोबेबिलिटी बतानी है, वो भी less than five, less than five इसी क्वेश्चन के लिए, ठीक है। एक ऑड नंबर आने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी और नंबर आपका क्या होना चाहिए, 5 से कम होना चाहिए बच्चों, ठीक है। तो इसका कमेंट, इसका जो आंसर है कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा, और कैसी आपको वीडियो लग रही है, क्या आपके लिए हेल्पफुल हो रही है, ये आप ज़रूर बताइएगा, ठीक है। तो इसी जब आप अपना फीडबैक देंगे तो उसी हिसाब से हम अपने जो वीडियो है इसको कंटिन्यू करेंगे और आपके लिए इसी तरीके से पर ईयर जो ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आए गए हैं उनका सॉल्यूशन आपके लिए लेके आएंगे। तो इसी तरीके से हमारे चैनल में बने रहिएगा, चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। Thanks for watching.